Hello students, आज हमारा Current Electricity का Lecture 5 होगा, जो की काफ़ी important lecture है, जिसमें आप लोग OMS Law को पढ़ेगे. यह OMS Law एक्जाम में बहुत पूछा जाता है, तो चलिए इससे हमें स्टार्ट करते हैं, जो हमारा आज का फर्स टॉपिक है, वो है OMS Law. देखे, OMS Law है क्या, आप लोग ने Electric Registrance पढ़ा था, R equals to B upon pi. कोई चालकतार है, जैसे यह सपोस कर लीजे कोई चालकतार है, जब हम इस चालकतार में कोई potential difference apply करते हैं, इस चालकतार के सिरों के बीच में जब हम कोई विभवांतर लगते हैं, तो उसमें एक current का फिलो होने लगता है. जैसे जैसे हम विभवांतर को बढ़ाते जाते हैं, वैसे वैसे इस चालकतार में फिलो होने वाली जो current होती है, भो भी क्या होती है बढ़ती जाती है लेकिन ये जो current का फिलो होता है ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि बोल्टेज के according ये linear रहे ये बोल्टेज के according एक बोल्टेज के साथ साथ एक समान बढ़े कहीं पर ऐसा भी हो सकता है कि अगर आप voltage बढ़ा रहे हैं तो current कहीं पर कम बढ़े कहीं voltage बढ़ाने पर current जादे बढ़ जाए लेकिन इतना जरूर है कि voltage बढ़ाने पर जो current होती है वो हमें सब बढ़ जाती है लेकिन ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि जो करेंट है वो एक समा रूप से बढ़े तो ओम सुखा ये कहता है कि अगर हम किसी चालक तार का ताप ना बदले किसी चालक तार की भोते कबस्था और भोते कबस्था में मेली जो हम लेगे वो ताप लेगे तो अगर किसी चालकतार का ताप ना बदले तो चालकतार की सिरों के बीच लगाया गया भी हो वानता है और उसके बेहने वाली जो धारा का अनुपात होता है वो अनुपात हमेशा एक नियतांत होता है अर्थात B upon I बरावर कौस्ट ने है विए बरावर कौस्ट हम ऐसे भी कह सकते हैं इसके लिए अगर किसी चालकतार का ताप ना बदले तो चालकतार के सिरों के बीच लगाया गया भी हो वानता है उसमें बहने वाली धारा के अनुकुर्मा अनुपाती होता है अर्थात जिस हिसाब से आप बोल्टीज बढ़ाएंगे उसी अनुपात में करेंट बढ़ेंगे अर्थात बोल्टीज और करेंट का जो अनुपात है वो हमेशा नियत रहेगा यह हो गया ओम्स लाइब और यह जो नियत अनुपात होता है भी अपोनाई इस अनुपात को उस चालक तार का प्रतिरोद कहते है यह अधर हम इसके लिए ऐसे भी लिख सकते हैं भी प्रपोस्नल आई तो किलियर हो गया ओम्स का क्या है अगर किसी चालक की भोते क अबस्ता जैसे ता ना बदले तो चालक के सिरों के बीच लगाया गया बिहुवानतर, और उसमें बहने वाली धारा का अनुपात एक नियतांग होता है, या अनुपात नियत हैۃ इस नियतांग को चालक का प्रतिरोध कहते है. या फिर लगाया गया विभुवान तर उसमें बहने बाली धाराते समान पाती इसके साथ कंडीशन यही है कि जो चालक तार है उसका टेमप्रेचर पॉंस्टेंट होना चाहिए अगर उसका टेमप्रेचर बदल रहा है कहीं पर तार एक दम से जादे गरम पड़ गया कहीं पर कम गरम पड़ गया तो ऐसी कंडीशन में जो बोल्टेज है गो धारा के अनुकुर्मा अनुपाती नहीं होगा बोल्टेज बढ़ाने पर धारा बढ़ेगी तो लेकिन वो इसके डारेक्टली प्रकोजनल नहीं होगी अर्थात बहाँ पर ओम्सला लागू नहीं होगा ओम्सला लागू तब ही होता है जब चालक का जो टेमप्रेचर है वो पॉंस्टेंट है अब यहाँ पर बोल्टेज और करेंट के बीच में ग्राफ खीचने को आता है होम्सला में कि बोल्टेज और करेंट के बीच में ग्राफ लॉट करिए तो देखे अब हम यहाँ पर ग्राफ निकालेंगे यहाँ जो हमारा रिलेशन है वो बी प्रकोजनल आई है जब आप proportionality का sign हटाते हैं तो उसकी जगए कोई constant आता है और वो constant यहां पर R आए तो B बराबर हो जाएगा R I या I इसकी हम तुलना कर देंगे Y equals to M X देखे M की जगए पर यहां R है Y की जगए पर B है और X की जगए पर I है और आप जानते हैं जो B बराबर M X होता है वो origin से पास होने वाली एक street line सेम इसी के according अगर हम voltage और current के बीच में graph हीचे हैं देखें, voltage को कहा लेना है हमें Y अक्षपर और यह Y अक्षपर क्या लेंगे हम voltage लेंगे और current I को में कहा लेना है X अक्षपर तो अगर हम B और I के बीच में graph खीचते हैं तो Y बराबर M X के अरुसा यह graph हमेशा ओरीजन से पास होने वाली एक street line होता है तो हमेशा याद रखिए, ओंस law में जो voltage जो current के बीच में graph होता है वो graph हमेशा मूल बिन्ज से जाने वाली एक सरल रेखा होता है अब यहाँ पर आता है देखे इस एंगल को हमने माल लिया थीटा अगर हम इस graph से 10 थीटा निका जाएं तो 10 थीटा क्या हो जाएगा 10 यहाँ से देखे लंब बटे आधार होता है लंब यह B हो जाएगा और आधार यहाँ current है आधार जो हमारा है वो current option तो I हो जाएगा इन्हें 10 थीटा बराबर B upon I हो जाएगा और इस B upon I क्या कहते हैं चालक पर प्रत्रोब R कहते हैं तो इसकी देखे पर हम इख सकते हैं R तो R बराबर हो गया 10 थीटा या R 10 थीटा इसकी दिया कौन I हो जाएगा अब यहाँ पर देखे एक question है इसी से related है यह exam में पूछा बहिया है तो इस question के लिए हम करते हैं देखे यह question है निम्द graph से बताएग कि X सथा Y चालकों में किसका प्रत्रोब अधिक है यह आपको एक graph दे रखा है एक diagram दे रखा है इस diagram से आपको यह देखकर बताना है कि X और Y दो चालक है इन दो X चालक और Y चालक के लिए graph यहाँ पर दिखाया गया है और इजन से पास होने वाली एकी straight line है इन दोनों graph से हमें यह बताना है कि X और Y में से कौन से चालक का रजिस्टेंस जादर होगा अभी आप लोगों ने पढ़ा था जो रजिस्टेंस होता है R equals to 10 theta होता है मतलब जिस graph का धलान जादर होगा यानि जिस graph के लिए जो angle theta है वो जादर होगा उस graph का रजिस्टेंस भी जादर होगा अब हम सबसे पहले बात करते हैं X देखे य वाले यह वाले का धलान है और यह X वाले का चितर से आप देखे जो य वाले का angle है वो X वाले के एंगल से कम है यहाँ पर जो X वाले का ग्राफ है जो धलान है वो Y वाले से अधिक है और जिसका धलान अधिक होता है जिसका एंगल अधिक होता है उसका रेजिस्टेंस भी अधिक होता है तो यहाँपर आजिस्टेंस किसका ज्यादा होगा? X का होगा तो यहाँपर आपको लिखना पड़ेगा यहाँ X का धलान Y से अधिक है Y से अधिक है अतहा X का प्रतिरोट अधिक होगा X का प्रतिरोट फिकैं तो अब इसीलिए आता है resistance और temperature के संबंद से related question देखें question वह रहे है कि निम्द्ग्रापँ से बताए कि और T1 और T2 में कौन सा ताप अधिक होगा देखे ये जो हमने graph बोल्टे है जो current के वीच में खीचा है ये ताफ T1 पर है और ये जो हमने graph खीचा है वो ताफ T2 पर है हमें इस graph से ये बताना है कि T1 और T2 में से कौन सा temperature जाद है होगा तो देखे इस temperature के लिए हम किस तरिके से calculate करते हैं कैसे temperature को निकालते हैं आप्छे और उनने पड़ा है कि जो resistance होता है वो धारा के mark में रुकावट होती है अगर मालिजे किसी चालगतार का resistance हमने बढ़ा दिया या किसी चालगतार का resistance जाद़ है तो उसके current के mark में रुकावट क्या होगी? जाद़ होगी अर्थात उसमें जो current है वो कम फिलो दोगी और जब किसी बायर में current कम फिलो होती है तो वो बायर हमेशा heat हो जाता है क्योंकि किसी भी बायर के अंदर heating तभी produce होती है heating effect तभी होता है जब उसमें current की value कम हो जाती है current कम pass होती है और जो energy होती है वो पूरी की पूरी आपकी ज़्यादा तर जो energy होती है वो heat energy में convert हो जाती है जो electric energy है वो heat energy में convert हो जाती है जिसकी बज़े से जो बायर होता है वो क्या होता है गर्म हो जाता है तो यहाँ पर आप जो सबसे ज़्यादे main point है समझने वाला को यह है कि जिस buyer का resistance जितना ज़्यादे होता है उसमें current उतनी कम फिलो होती है और current कम फिलो होने की वज़े से heat उसमें ज़्यादे produce होती है तो resistance जदे होने का मतलब है उसके अंदर heat जदे होगा अर्था जिस बायर का resistance जदे होगा उस बायर का temperature भी जदे होगा अब हमें T1 और Q2 में से ये देखना है कि कौन से बायर का resistance जदे होगा अभी आपने ये भी पढ़ा था कि जो resistance होता है वो धलान पर भी depend करता है जिसका धलान जाद होता है उसका रजिस्टेंस भी जाद होता है तो यहाँ पर देखिए T1 वाले का अगर हम धलान देखेंगे तो यह धलान छोड़ा है और T2 वाले का धलान एंगल देखेंगे तो वो एंगल बड़ा है इसका मतलब है T2 वाले का धलान जाद है और जब P2 वाले का डहान जादा है तो P2 वाले का रजिस्टेंस भी जादा होगा क्योंकि R बराबर होता है 10 थेटा तो यहाँ पर देखे P2 वाले का रजिस्टेंस जादा हो जादा है और जिसका रजिस्टेंस जादा है उसका टेमप्रेचर जादा है तो अतहाँ पीतु ताप क्या होगा? अधिर होगा. पीतु ताप अधिर को होगा. तो ये हमारा इससे related एक numerical हो गया. पॉर्शन इस तरीके से ग्राप का दे देता है ग्राप में वो रजिस्टेंज पूच लेता है किसका जादा है ग्राप में ये पूच लेता है कि टैंपरेँचर किसका जादा है अब हम किसी चिप्टर में आगे पड़ते हैं ये हमारा Ohms Law हो गया और ओम स्लो से रिलेटेट कुछ कॉंसेप्शन, कोश्चन्स हो अब हमें अनुगमन बेग की आधार पर ओम के नियम का निगमन करना है तो जो अगला हमारा टॉपिक है वो है अनुगमन बेग की आधार पर ओम स्लो का निगमन अनुगमन बेग की आधार पर ओम के नियम का सत्यापन ये वोशन दूसरी तरीके से ऐसे भी आता है अनुगमन बेग और विभुमांतर में संब्ध तो हम इसके लिए ये भी लिख सकते हैं अनुगमन बेग तथा विभुमांतर में संब्ध अनुगमन बेग और विभुमांतर में संब्ध या फर अनुगमन बेग की आधार पर ओम स्लो का बेरिफिकेशन ये दोनों ही कोशन एक्जाम में बहुत ज़्यादे पूछे जाते हैं पूरा कोशन आता है ओम का नियम लिखे और अनुगमन बेग की आधार पर ओम के लिएम का सत्या कर्दि हमने माल लिया ये कोई चालक्तार है इस चालक्तार की लंबाई हमने स्मॉल एल ले ली और इसका ये जो अनुपरस्त काड़ है इसका छे तुफल हमने के बीदन ए ले लिया और इस चालक्तार के एकांग कायतन में मुक्त इलक्रानों की संख्या हमने स्मॉल एल ले ली तो जो चालक तार में बहने वाली धारा होती है वो आप लोगोंने प्रूफ की थी पिछने लेक्चर में आई उकल्स टू एन ए बीडी इवू जो चालक तार में बहने वाली धारा है वो आई बराबर होती है एन ए बीडी इए इसे एक्वेशन नमबर नाम अब हमने क्या खाम कि कि चालक तार के सिरों के बीच में B विभुवांतर लगा दिया अगर हम चालक साथ के सिरों के बीच में B विभुवांतर लगा दें तो बैदुच्छेतर कितना हो जाएगा बैदुच्छेतर देखे बैदुच्छेतर आप लोको ने ये पढ़ा है E बराबर होता है B अपॉन बी चैप्टर टू में पढ़ा था ए बराबर बी अपॉन डी लेकिन यहां पर दूरी डी नहीं चालक तार की लंबाई एल है इसी विए डी की जगए पर आजाएगा ए ए बराबर हो जाएगा बी अपॉन ए अब यह जो बैदुच्छेतर ए है इस बैदुच्छेतर की जैसे जितने भी मुक्त इलेक्टरान होंगे उन सारे मुक्त इलेक्टरान पर एक बल आरोपित होगा क्योंकि आपको पता है पहले चैप्टर में आपने पढ़ा है जब कोई चार्ज एक एलेक्ट्रिक फील्ड में रखा होता है तो हमेशा उस पर एक फूर्स लगता है F व मुक्त इलेक्टरान पर बल कितना लगेगा F वराबर होता ही QE लेकिन यहां Q की जगे E आजाएगा क्योंकि यहां पर कोई अन्य चार्ज नहीं इलेक्टरान है और इलेक्टरान के आबेस को हमेश्मॉल E से डिनोट करते हैं तो जो बल होगा वो F वराबर E हो जाएगा Capital E का मान उपर से लगा देंगे B upon L तो F वराबर हो जाएगा EB upon L और जैसे ही मुक्त इलेक्टरान पर बल लगेगा वैसे इलेक्टरान क्या होगा तो रित गती करने लगेगा इलेक्टरान में एक तोरण उत्पन हो जाएगा तो इस बल की बज़े से तोरण कितना होगा इस बल के कारण मुक्त इलेक्टरान में तोरण तोरण आप लोग Newton के second law को पड़ चुके है F बराबर होता है MA कि 11 में पढ़ा था यहां से अगर A निकालेंगे तो A बराबर L upon M हो जाएगा F की value लगा दीजे EV upon L और M चली रहा है तो A बराबर हो गया EV upon LM इसे केसर नम्प नाम दे दीजीगा तो अब क्या है जैसी मुक्त लक्तरानों पर तोरण काम करेगा बल लगेगा बैसी मुक्त लक्तरान एक तोरित गती करने लगेंगे अर्थात एक नियत वेक से ये चालक के धन सिरे की ओर जो बैटरी है उसके धन सिरे की ओर या उच्छ विवबबाले सिरे की ओर अनुगमर वे पहले मुक्तिलेक्टरान का वेग U1 था, दूसरे का U2 था, तीसरे का U3 और एंडस ओन डॉट डॉटर ऐसे ही 90 मुक्तिलेक्टरान का वेग U1 है जैसे ही हम 226 लगा देंगे वैसे ही मुक्तिलेक्टरान तुरित गती करने लगेगा और इस समय अब जो हरे फुक्त लेक्रान का वेग होगा वो वी बराबर यू पिलस के टाव से निए वी बराबर यू पिलस के टाव जहां यू इसका वो वेग है जब हमने बैदुच्छेतर नहीं लगाया था यह दिक ऊश्मिय वेग ठीक है और एसमें तोरण है और टाव इ बैदुच्छेतर लगाने से पहले बैदुच्छेतर लगाने से पूर मुक्त इलक्रान के वेग यह हमने मान लिया यह लेकी लिया माना बैदुच्छेतर लगाने से पूर मुक्त लक्रान के लिए यू1, यू2, यू3, और अबटो यू1, और चेत्र लगाने के बाद, चेत्र लगाने के बाद, जैसे यू अलट्रिक फील्द अप्टवाई करेंगे, बैसे बेग क्या हुजाएगा, पहले का यू1 प्लस ए टावडन हुजाएगा, दूसरे का यू2 प्लस ए टावडन हुज तीसरे का U3 प्लस A टाव 3 हुजाएगा और ऐसे N में का निकाने लिए UN प्लस A टाव N ठीक है ये कहां से आया है U1 प्लस A टाव 1 आपको बता है थाग वी बराबर जब हम एक बन आरोपित कर देते हैं तो किसी पार्टिकल का जो बेव होता है वो बी बराबर वी प्लस A टाव अब देखें हमें यहाँ पर अनुगमन बेग निकालना है अनुगमन बेग क्या होता है अनुगमन बेग जो होता है जितने भी फ्री लेक्रांस हैं जितने भी मुक्त लेक्रान हैं उन सारे मुक्त लेक्रानों के बेग का जो आउसत होता है उसी को कहते हैं अनुगमन बेग यह जो बैदुच्छेत्र लगाने के बाद बेग आये हैं पहले कबेग ये दूसरे कईए तीसरे कईए और ऐसे लास्ट में एन्वें कईए अगर हम इन सभी बेगों का एवरेज निकाल दें ओसत निकाल दें तो हमें अनुगमन बेग पता चल लागा कुकि जो अनुगमन बेग होता है उस सभी बेगों का एवरेज होता है बैदुच्छेत्र लगाने के प्ध़ तो आतहा अनुगमन बेग अनुगमन बेग अनुगमन बेग कितना हो जाएगा बीडी वराबर हो जाएगा U1 प्लस A टाव 1 प्लस U2 प्लस A टाव 2 प्लस U3 प्लस A टाव 3 प्लस A एंड सौन गज़ाट कर दीजे और प्लस U1 प्लस A टाव 3 और पूरे के अपोन में कर दीजे आ BD गढें अब देखें U1宁2 U3 इनके यह पर प्लस पासपासि कर लेतें, U1 प्लस U2 प्लस U3 प्लस एंड सौन डॉड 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 प्लसस एक गज़ाट करें टाव 1, पिलस टाव 2, पिलस टाव 3, पिलस एंट्सान डॉट डॉट और लास्ट में टाव 1 और पूरे के अपॉर्ण में चला है ठीक है, हम इसके लिए अलग लग कर लेते हैं, यहाँ पर देखें इसे अलग लग करते हैं, तो अलग लग करने पर यह आ जाएगा अब देखें जो पहला टाव है, यूबन पिलस टाव 2, पिलस टाव 3, पिलस एंट्सान डॉट डॉट और लास्ट में टाव 1 और पूरे के अपॉर्ण में चलना है आपका है अब देखिए जो पहला टर्म है U1 प्लस U2 प्लस U3 प्लस U4 एंड्स और डॉट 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 लास्ट में U1 और अपॉन में यह क्या है बैद्दु छेतर लगाने से पूर्ब यह बैद्दु छेतर लगाने से पूर्ब बेगों का एवरेज है और बैद्दु छेतर लगाने से पूर्ब जो सारे मुक्त लेक्टरानों का एवरेज होता है वो हमेशा जीरो होता है इसी लिए इस पहले वाले टर्म की जगए पर हम जीरो रग देंगे क्योंकि आप में पड़ा है अगर हम पर्टिकुलर एक लेक्टरान की बात करें तो एक लेक्टरान का तो उसमे बेग 10 to the power 5 meter per second होता है लेकिन अगर सारे लेक्टरानों के औस उसमे बेग की बात करें तो वो हमेशा जीरो होता है बैद्दु छेतर लगाने से पहले तो हम इसकी जगए पर पहले वाले की जगए रख देंगे G और पिलस यहां पर देखे एसाई रहेगा और यह आपके सभी जो है जो टाइम आफ रेलक्षेशन है श्रांतिकाल है उनका एबरेज आ गया और इसे हम बिनोट करते हैं के वर्ट ताव से तो यहांसे BD बराबर आ गया A ताव ठीक है BD बराबर कितना आ गया A टाव अब यहां पर इसे लिए थोड़ा सा मिड़ा देते हैं क्योंकि जगए की यहां बनी है देखे तो यह फारली आपका आगया बीडी बराबर एक यह जो बीडी की वेल्व निकल के आई है इस वेल्व को उठाके में समीकर नंबर एक में रखेंगे इस बीडी को उठाके समीकर नंबर एक में रखेंगे तब समीकरण X समीकरण 1 I वराबर हो जाएगा and A BD की वैलू लगा दीजे यहां से देखे BD की जो वैलू है आप यहां से ऐसा करते हैं A की वैलू और लगा थे A की वैलू है A की वैलू आप लोगों निकाले थी कौन से उकेसन थी जिसमें A की वैलू थी A की वैलू गाई थी EV अपॉन LM यह वैलू साइज उकेसन नमबर तू थी जिसमें हमने A की वैलू लगाई थी A की वैलू EV अपॉन LM थी और इंटू में चला है और यह जो वैलू आपकी निकल के आई है इसके लिए भी हटा दीजिए या फिर पीवी वराबक हो गया इवी अपॉन एलेमेंटू में डाप और यह गया हुँने लगाई है समीकरण फूस कहां से लगाई है समीकरण फूस यहां तक भी डेरिवेशन पूछ लेता है तो यह हो गया आपका अनवमन बेग और बेववा बिवांतर में सम्वन पूसका है तो आपको यहीं तक करना पड़ेगा और अगर वो आगे पूसका है इससे केसा नमबर 3 नाम दे दिजिए अगर वो आगे पूसका है कि अनवमन बेग के आधार पर ओम के लियम का सत्यापन कीजए तो हमें इसके लिए आगे बढ़ाना है आपकी बन जाएगी आई बराबर एन ए और बीडी की जगह लगा दीजे ए वी अपॉन एलें इन्टू में टाउ और ये इन्टू में चलना है ए तो यह आगिया एन एई स्कॉाइड बी टाउ अपॉन एलें यह आई चलना है जो बी है उसे हम आई के नीचे ले आते हैं तो यहां इसके लिए हम लिख सकते हैं आई अपॉन बी बराबर एन ए इस्कॉाइड टाउ अपॉन यह आई अपॉन बी हो गया अब हम इस टर्म के लिए क्या काम करेंगे दोनों तरफ उलट देंगे जैसे कि इस टर्म के लिए द M upon N A E square down. अब यहां पर समझने बाला point है. देखें, small L क्या चीज़ है? यहां पर को small L है, वो चालक की लंबाई है. चालक की लंबाई कभी नहीं बदल सकती है, यह constant है. चालक अगर आपने यह माल लीजे, 10 cm लंबा चालक ले लिया, तो उसकी लंबाई 10 cm ही रही है. इसका मतलब L constant. M, एक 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 एक्टरान का द्रबिमान है, जो इसके रोता है एक्टरान का द्रबिमान भी नहीं बदल सकता है. A, जो A कर यहां पर, A, वो A जो हैं अनपरस्त काट का च्छेतरफल है, यह भी नियत है. A, एक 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 एक्टरान का आबेस है, यह भी चेंज नहीं हो सकता है. लेकिन जो टाव है, टाव आफ रिलक्स बेसन, यह ज़रूर बदल सकता है. टाव को छोड़कर यहां पर जितनी भी चीज़े हैं, वो सारी के सारी constant है. टाव दो टक्करों के बीच लगा आउसस समय होता है. अगर आप किसी चालक का टेंप्रेचर बढ़ाएंगे, तो टेंप्रेचर बढ़ाने पर क्या होगा, जो मुक्त लेप्रान होंगे, वो बहुत जल्दी जल्दी टक्राएंगे. ठीक है, उनका बीच बढ़ेगा, और बढ़ने की बज़े सुल में टक्कर जल्दी जल्दी होगी, अर्फाट टाव की वेलू क्या होगी, कम हो जाएगी. ये कब कम होगी, जब आप टेंप्रेचर बढ़ाएंगे. अगर आप बाइचांस टेंप्रेचर भी नियत कर दें, तो टाव की वेलू क्या हो जाएगी, कॉंस्टेंट हो जाएगी. अर्फाट नियत ताव पर ये पूरा जो एलेम अपॉन एन एस्क्वाइड टाव है, वो नियत हो जाएगा. तो यहां पर एक लाइन हमें लिखनी पड़ेगी, एद ताव, नियत हो तब, एलेम अपॉन एन एस्वाइड टाव क्या होगा? नियतां होगा. अब देखें, फाइनल कितना आ गया इसका? अतहर यहां से आ गया, बी अपॉन आई बराबर कॉस्टे, बी अपॉन आई बराबर कॉस्टे मतलब नियतां, और यहीं तो उन का नियम होता है, या भी प्रपोजनल होता है, आनल, यह कब आया है? जब ताप नियत रहे. अगर आप ताप को नियत नहीं करते, तो एलेम अपॉन आई इसका अटाव कभी भी नियत नहीं आता, तो यहां से प्रूफ हो गया, कि अगर टेंट क्रेचर नियत रहे, तो गोल्टी जो धारा का जो अनुपात होता है, वो हमेसा कॉस्टेंट होता है, और यही तो उन का नियम ह कि यद किसी चालक की भोतिक अबस्ता जैसे ताप ना बदले, तो चालक के सिरों के बीच लगाया गया दिववांतर, और उसमें पहने वाली धारा का जो अनुपात होता है, वो हमेसा एक नियतांग होता है, यही ओम का नियम है, तो इस तरीके से अनुवमन बेक के आधार पर ओम के नियम का सत्यापल हो जाता है, तो आज के लेक्शर के लिए चलिए हम यही पर खतम करते हैं,